नमस्कार दोस्तों, पंचायती राज विभाग की तरफ से जो है एक सूचना जारी किया गया था कि बिहार में जो है पंचायती राज विभाग में पंद्रह हजार से ज़्यादा पदों पे जो आप लोग का बहाली है वो आप लोग यहाँ पे निकल के आने वाला है और अलग अलग प्रकार के जो पद हैं उस पर आप लोग यहाँ पे बहाली होने वाला है। यहाँ पे देखिए मेरे पास सूचना पड़ा हुआ है और इसमें जो है पंद्रह हजार छह सौ दस पद के बारे में जानकारी दिया हुआ था और बताया गया था कि अलग अलग जो पद है वहाँ पे होने वाला है। अब इसमें दोस्तों जो दो पद है उसके लिए जो आप लोग का सूचना है वहाँ पे जारी कर दिया गया है और उसका जो आवेदन है वो कब से यहाँ पे होने वाला है, साथ में यहाँ पे जिलावार जो रिक्तियां हैं यानी कि किस जिले में कितना बहाली यहाँ पे होने वाला है वो सब कुछ आप लोग यहाँ पे जारी हो चुका है। यहाँ पे देखिए दोस्तों जो अस्थायी पद था इसमें आप लोग का जो है एक पोस्ट रखा गया था ग्राम कचहरी सचिव और यहाँ पे जो है आप लोग का ग्राम कचहरी न्याय मित्र, तो दो आप लोग का पद यहाँ पे रखा गया था। तो इन दोनों पद के बारे में जो फुल नोटिफिकेशन है वहाँ पे जारी हो चुका है। क्या आप लोग का जो qualification रहने वाला है, कितना आप लोग का पद रहने वाला है, जिलावार जो रिक्तियां हैं वहाँ पे जारी कर दिया गया है, यानी कि इन दोनों बहाली के बारे में जो पूरा सूचना है वहाँ पे निकल के आ चुका है। तो जितने भी लोग यहाँ पे जो है पंचायती राज विभाग की बहाली का इंतजार कर रहे थे तो धीरे धीरे करके आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे निकल के आ रहा है। और अभी जो है दो बहाली जो कि ग्राम कचहरी सचिव और कचहरी न्याय मित्र का जो पद है उसके लिए आप लोग का सूचना यहाँ पे आ चुका है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरे पास जो है पेपर कटिंग पड़ा हुआ है, ये आज का पेपर कटिंग है, हिंदुस्तान का आप लोग का पेपर कटिंग है और इसमें आप लोग का जानकारी दिया गया है कि सूबे में न्याय मित्र और कचहरी सचिव के छत्तीस सौ तीस पदों पर दो माह में बहाली। तो यहाँ पे टोटल जो आप लोग का पद है दोस्तों ये दोनों मिलाकर यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है चौदह सौ आप लोग का जो है ग्राम कचहरी सचिव का और कचहरी न्याय मित्र का जो है बाईस सौ तीस पद यहाँ पे रहने वाला है। टोटल जो है छत्तीस सौ तीस पद पे आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है। अब इसके बारे में पूरा जो सूचना वो आप लोग यहाँ पे निकल के आया हुआ है कि किस तरीके से बहाली होने वाला है और कितना कितना पोस्ट जो है किस जिले में रखा गया है वो भी आप लोग का जो नोटिस है वहां पे जारी कर दिया गया है। ये नोटिस आप कहां से डाउनलोड कर पाइएगा वो आगे मैं आप लोग को बता दूंगा, जिससे कि आप जो खुद से नोटिस यहाँ पे डाउनलोड कर पाइएगा और देख पाइएगा कि आपके जिले में कितना बहाली यहाँ पे होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए आप लोगों को जानकारी दिया गया है कि पंचायती राज व्यवस्था में ग्राम कचहरी को सुचारू बनाए रखने के लिए कचहरी सचिव और न्याय मित्र के खाली पदों को भरा जाएगा। इस बाबत पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव माहिर कुमार सिंह ने सभी जिला अधिकारियों, पंचायती राज पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि राज्य में आठ हजार छप्पन ग्राम कचहरी में से मात्र पांच हजार आठ सौ छब्बीस पद पर ही न्याय मित्र कार्यरत हैं, बाईस सौ तीस पद रिक्त हैं, जबकि ग्राम कचहरी सचिव का जो है छियासठ सौ छप्पन पद भरे हुए हैं और चौदह सौ पद खाली हैं। दोनों खाली पदों को दो महीने के भीतर भरने को कहा गया है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि इन दोनों का जो बहाली का आवेदन है वो आप लोग का दो महीने के अंदर अंदर यहाँ पे खत्म हो जाएगा और दो महीने के अंदर अंदर जो आप लोग का बहाली है वो यहाँ पे कंप्लीट करवा लिया जाएगा। और इस पे जो है लगातार काम हो रहा है और इसको लेकर जो है सूचना आप लोग यहाँ पे आ चुका है। सभी जिलाधिकारी यानी कि जितने भी डीएम है उनको यहाँ पे नोटिस जा चुका है और आप लोग का जो बहाली प्रक्रिया है वो जल्द यहाँ पे शुरू होने वाला है। यहाँ पे जानकारी दिया गया कि विभाग के पत्र में कहा गया है कि प्रत्येक ग्राम कचहरी के लिए न्याय मित्र का संविदा के आधार पर नियोजित किया जाना है। जिन पंचायतों को नगरपालिका क्षेत्र में सम्मिलित कर लिया गया है वहां न्याय मित्र पद समाप्त हो जाएंगे, लेकिन बाकी ग्राम पंचायतों में न्याय मित्र की जो बहाली है वो की जानी है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया कि इसलिए ऐसे पंचायत को साठ दिन के भीतर बिहार ग्राम कचहरी न्याय मित्र नियमावली दो हज़ार सात के आलोक में रोस्टर क्लियरेंस करते हुए नियोजन किया जाएगा। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि टोटल आप लोग का 60 दिन का यहाँ पे समय दिया गया है, 60 दिन के अंदर अंदर जो आप लोग का बहाली है उसको यहाँ पे कंप्लीट करवा लिया जाएगा। तो ये जो है आप लोग यहाँ पे सूचना निकल के आया हुआ है। तो अगर आप जो है इन दोनों पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ये आपके लिए अच्छा मौका होने वाला है। और ये जो बहाली होगा ये आप लोग का सीधी भर्ती होगा, इसमें कोई भी एग्जाम नहीं होगा, आपका नंबर बेसिस पे यहाँ पे जो सिलेक्शन है वहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए आप लोग का जो जानकारी दिया हुआ है कि किस जिले में कितना बहाली होने वाला है। जैसे कि आप देखिए जिला का नाम आप लोग का दिया हुआ है, फिर सचिव का कितना बहाली होगा और न्याय मित्र का कितना बहाली होगा वो आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। अब दोस्तों इसका qualification मैं आप लोग को आगे बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए अररिया में जो है छियालीस आप लोग का सचिव का बहाली होगा और पचहत्तर जो है न्याय मित्र का बहाली होने वाला है। अरवल में चौदह सचिव रहेंगे और उनचालीस जो है न्याय मित्र का यहाँ पे बहाली होने वाला है। तो इस तरीके से करके जो पूरा आप लोग यहाँ पे जिला का नाम है वहाँ पे दिया हुआ है और सभी जिले का जो रिक्तियां हैं वो आप लोग यहाँ पे बता दिया गया है। जैसे कि मान लीजिए मेरा जिला यहाँ पे लखीसराय पड़ता है तो लखीसराय में जो है तीस आप लोग का सचिव का बहाली होगा और चालीस जो है न्याय मित्र का बहाली होगा। मान लीजिए जमुई का, जमुई में उनचालीस जो है सचिव का बहाली होगा और चौबीस जो है न्याय मित्र का आप लोग का बहाली होगा। तो इस तरीके से आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है। अब इसमें आप लोग का जो qualification क्या रहता है, सैलरी क्या रहता है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पे आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जो सैलरी है उसके बारे में आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे देखिए आप लोग का बताएगा कि ग्राम कचहरी सचिव और न्याय मित्र को संविदा पर बहाल किया जाता है। सचिव को छह हजार तो न्याय मित्र को सात हजार मासिक मानदेय दिया जाता है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि अगर आप सचिव के लिए आवेदन करते हैं तो छह हजार रुपये आप लोग का सैलरी रहने वाला है और अगर आप न्याय मित्र के पद के लिए आवेदन करते हैं तो ऐसे में जो है आप लोग का सात हजार रुपया जो यहाँ पे सैलरी है वहाँ पे रहने वाला है। तो ये आप लोग का सैलरी हो गया। अब बात करते हैं कि इसका qualification क्या रहेगा। तो qualification के लिए मेरे पास ऑफिशियल नोटिस यहाँ पे पड़ा हुआ है। कुछ दिन पहले यानी कि लगभग दो हज़ार सत्रह अठारह में जो है ये बहाली आप लोग का आया हुआ था, तो उसी का नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पे जो है ओपन कर रखा है। ये देखिए औरंगाबाद की तरफ से जो है बहाली आया हुआ था और इसमें जो है आप लोग का दोनों पद के लिए बहाली निकाला गया था। तो देखिए दोनों का जो यहाँ पे qualification है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है कुछ इस तरीके से सूचना यहाँ पे दिया हुआ है कि क्या आप लोग का जो है आहारता रहने वाला है, कौन कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, क्या qualification यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले निवास के बारे में जानकारी दिया हुआ है। तो अगर आप जो है न्याय मित्र के पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो अगर आप उस जिले से आते हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। लेकिन अगर आप ग्राम कचहरी सचिव के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप जो है उसी ग्राम पंचायत के निवासी होने चाहिए, तभी आप जो है सचिव के पद के लिए आवेदन कर पाइएगा। तो ये आप लोग यहाँ पे जो योग्यता है वहां पे रहने वाला है, यानी कि आप अपने पंचायत में ही आवेदन कर पाइएगा, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप लोग का जो शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अगर आप न्याय मित्र के पद के लिए आवेदन कर रहे हैं तो इसमें किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान या विश्वविद्यालय से अगर आप कम से कम विधि स्नातक डिग्री किए हुए हैं, यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि अगर आप जो है एलएलबी किए हुए हैं, कानून वाला जो डिग्री है वो अगर आप किए हुए हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा न्याय मित्र के लिए। और कचहरी सचिव की बात करें तो इसमें जो है अगर आप इंटर पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया गया कि परंतु स्नातक डिग्री धारक या राज्य सरकार द्वारा इसके समकक्ष घोषित अर्हता धारक अभ्यर्थी को मेधाक्रम अवधारणा में अधिमानता दी जाएगी। यानी कि यहाँ पे क्या है कि आप लोग का जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ इंटर पास रहने वाला है, लेकिन मान लीजिए कोई आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो आपको जो थोड़ा सा छूट यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। तो ये आप लोग का योग्यता हो गया। तो इस तरीके से आप लोग का जो बहाली है वो यहाँ पे निकल के आने वाला है। मैंने बहाली के बारे में पूरा जानकारी दे दिया है। अब बात करते हैं कि अगर आप लोग को ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, आपको चेक करना है कि आपके जिले में कितना पद यहाँ पे खाली है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सीधे अपने गूगल में जाना है या फिर आप लोग अपना क्रोम ओपन कर लीजिएगा। वहां पे आप लिखिएगा YTDC। यहाँ पे देखिए जो YTDC आप लोग का दिख रहा है ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो है इस वेबसाइट पे आना है। फिर आप लोग को वहाँ पे नीचे आना है, सर्च का यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे आप पंचायती राज लिखकर जो है सर्च कर सकते हैं। नहीं तो आप नीचे आइएगा, लेटेस्ट अपडेट, sarkariyojana, लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलेगा। लेटेस्ट अपडेट या फिर जो है लेटेस्ट जॉब में आपको चेक करना है। bihar panchayati raj vacancy 2024 यहाँ पे देखने को मिल जाएगा फॉर न्याय मित्र एंड कचहरी सचिव। तो यहाँ पे आपको जो क्लिक करना है, कुछ इस तरीके से आप लोग का जो पोस्ट वहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आप लोग को जो डिस्क्रिप्शन और कमेंट में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो वहां से डायरेक्टली क्लिक करके आप जो है इस पोस्ट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे आना है, मैंने जो है पूरा जानकारी दे रखा है, जितना भी आप लोग का जानकारी है वो शॉर्टकट तरीके से आप लोग यहाँ पे दिया हुआ है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। दो महीने के अंदर अंदर जो बहाली प्रक्रिया है उसको खत्म कर लिया जाएगा। इसका मतलब है कि अगले महीने जुलाई से जो है आप लोग का जो आवेदन है उसको यहाँ पे शुरू कर दिया जाएगा। तो इस बात का आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। फिर आप लोग नीचे आइएगा तो पूरा वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया हुआ है कि किस जिले में कितना बहाली आया हुआ है, तो अगर आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप लोग को नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। सबसे नीचे आइएगा तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग का ऑप्शन है, चेक पेपर नोटिस का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से नोटिस आप यहाँ पे डाउनलोड कर पाइएगा। तो इस तरीके से सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है। अब जब भी इसका नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया जाएगा कि कौन कौन छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं या फिर जो आवेदन कब से शुरू होने वाला है, तो मैं आप लोग को प्रॉपर वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा। साथ में एक बात और ध्यान में रखिएगा कि ये जो है अलग अलग समय पे जो है अलग अलग जिलों की तरफ से जो नोटिफिकेशन है वहाँ पे जारी किया जाएगा, तो आपको अपने जिले का जो नोटिफिकेशन है उस पर ध्यान देना है कि कब आपके जिले में नोटिफिकेशन जारी होता है और कब से कब तक यहाँ पे आवेदन होता है। तो अलग अलग जिले का अलग अलग समय यहाँ पे रहने वाला है और आप अपने जिले में ही आवेदन कर पाइएगा, तो अपने जिले का जो नोटिफिकेशन है उसका आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है, मैंने आपको जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।